हेलो फ्रेंड्स, चलिए बनाते हैं आधे कप सूजी से मज़ेदार हल्का फुल्का टेस्टी सा नाश्ता। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। recipe ज़रा भी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले लेंगे छोटा वाला मिक्सर जार, इसमें ऐड करेंगे आधा कप बारीक वाली सूजी। सूजी आप मोटी बारीक कोई सी भी ले सकते हैं। अब यहाँ पे कप में ऐड करेंगे दो चम्मच दही। दही के साथ ही ऐड कर देंगे पानी। ध्यान दीजिएगा कि जितना हमें सूजी लेना है उतना ही दही में पानी मिक्स करके पानी लेना है। तो अगर आपके पास कप अवेलेबल नहीं है तो कोई कटोरी सेट कर लीजिएगा। अब यहाँ पे नाश्ता हमारा वेरी सॉफ्ट बने तो इसके लिए हम ऐड करेंगे एक चम्मच तेल। तेल यहाँ पे हमें रिफाइन ऐड करना है, सरसों का तेल मत ऐड कीजिएगा। इसी के साथ ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच चीनी। जार का ढक्कन बंद करेंगे और बिल्कुल फाइन सा पेस्ट बना के तैयार करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो पेस्ट है हमारा बन के तैयार है। तो मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। तो चलिए यहाँ पे हम दिखाते हैं आपको बैटर की कंसिस्टेंसी और जो हमारा बैटर बना है कितना स्मूथ बना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बिल्कुल स्मूथ सा पेस्ट बन के तैयार हुआ है। तो सूजी हमने ऐड की है ना, तो सूजी अच्छी तरह से सेट हो जाए इसलिए हम पाँच मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखेंगे। तो चलिए जब तक हम कर लेते हैं नेक्स्ट तैयारी। तो गैस में पैन में हमने पानी रख दिया है गर्म होने के लिए। आप चाहें तो कढ़ाई में भी रख सकते हैं, इस ग्लास से डेढ़ ग्लास। तो चलिए पानी को गर्म होने देते हैं, तब तक कर लेते हैं हम एक और छोटी सी तैयारी। तो यहाँ पे मैंने लिया है थोड़ा सा स्क्वायर शेप में कटोरियाँ, आप देख सकते हैं इनका शेप। अगर आपके पास इस तरह की कटोरियाँ अवेलेबल नहीं है तो गोल साइज की अगर कटोरियाँ हैं या तो स्क्वायर शेप की आपके पास अवेलेबल हैं कटोरियाँ, तो इस नाश्ते को आप किसी भी शेप की कटोरी में बना सकते हैं। शेप से कुछ नहीं है, बस हमारा नाश्ता बहुत ही अच्छी तरह से बनना चाहिए। तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले सभी कटोरियों में अच्छी तरह से तेल लगा देंगे। इस बात का खास ध्यान दीजिएगा कि जो कटोरियाँ हैं उनमें आप अच्छी तरह से तेल लगाइएगा। इससे क्या होगा कि जब आप नाश्ते को डीमोल्ड करेंगे ना तो अच्छी तरह से डीमोल्ड हो जाएगा। तो चलिए कटोरियों को साइड में रखेंगे और सूजी को यहाँ पे चेक कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं सूजी यहाँ पे अच्छे से फूल के अच्छी तरह सेट हो गई है। तो एक मिनट के लिए अच्छी तरह से फेंट लेंगे। इससे क्या होगा कि नाश्ता हमारा बहुत ही फ्लफी और स्पंजी बनेगा। तो चलिए सूजी के पेस्ट को यहाँ पे मैंने अच्छी तरह से फेंट लिया है। तो ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, आधी छोटी चम्मच जीरा ऐड करेंगे और तीन से चार चम्मच बारीक कटे हुए टमाटर। वेजिटेबल में आप चाहें तो गाजर, शिमला मिर्च, जो भी वेजिटेबल आपको पसंद हो नाश्ते में ऐड करके बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगेंगे। तो अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये लीजिए वेजिटेबल अच्छे से मिक्स हो गए हैं। तो अब यहाँ पे नाश्ता हमारा फ्लफी बने तो ऐड करेंगे दो से तीन पिंच मीठा सोडा यानी कि बेकिंग सोडा और थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि सोडा अच्छे से एक्टिवेट हो जाए। पानी की जगह आप चाहें तो थोड़ा सा नींबू का जूस भी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करेंगे आधे से एक मिनट के लिए ताकि सोडा अच्छे से मिक्स हो जाए।
आप चाहें तो मीठा सोडा की जगह यहाँ पे एक तिहाई छोटी चम्मच इनो भी ऐड करके नाश्ते को बना सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हमारा जो बैटर है अच्छी तरह से सेट हो गया है। तो अब कटोरियाँ लेंगे और सेम भाग में यहाँ पे एक एक चम्मच सभी कटोरियों में ऐड कर देंगे। अगर आप ज़्यादा नाश्ता बनाना चाहते हैं तो जो सभी मात्रा है ना डबल ले लीजिएगा, तो आपका नाश्ता तीन की जगह छः बन जाएंगे। तो चलिए यहाँ पे हमने कटोरियों में बैटर को ऐड कर दिया है। अच्छी तरह से इस तरह टैप टैप कर देंगे ताकि नाश्ता इक्वल लेवल में हो जाए। अब चलते हैं गैस की ओर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पानी में अच्छी तरह से उबाल आ गया है। तो गैस की फ्लेम मीडियम हाई रखेंगे, नाश्ते को यहाँ पे सेट कर देंगे और थोड़ा सा यहाँ पे ऐड करूँगी मैं काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। आप चाहें तो तीखी वाली लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं, अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो। आप नाश्ते को ढक के मीडियम हाई फ्लेम में 10 से 12 मिनट के लिए पकने देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 10 से 12 मिनट हो गए हैं, हमारा नाश्ता बहुत ही स्पंजी और फूला फूला बन के तैयार हुआ है। तो एक बार हम चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं टूथपिक से चेक कर रही हूँ, आप चाहें तो चक्कू से भी चेक कर सकते हैं। तो अगर यहाँ पे आपके टूथपिक या चक्कू ड्राई आ रहे हैं, बिल्कुल बैटर नहीं लग के आ रहा है गीला सा, तो यानी कि आपका नाश्ता परफेक्ट बन गया है। अगर थोड़ा बहुत बैटर गीला लग के आ रहा है तो दो से तीन मिनट के लिए नाश्ते को और आप पका सकते हैं। तो चलिए इनको साइड में रखेंगे, हल्का सा ठंडा होने देंगे कि हम टच कर पाएँ, बहुत ज़्यादा ठंडा करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही हल्का सा ठंडा होगा तो इस तरह आप एजस को हाथों से हल्के से छुड़ाते हुए नाश्ते को डीमोल्ड कर सकते हैं, या तो फिर चम्मच ले लीजिए, कोई सा भी शार्प हो या तो फिर इस तरह हो सिलिकॉन का, उससे भी आप निकाल सकते हैं। ये देखिए बहुत इजी तरीके से नाश्ते निकल जाते हैं और क्या फूला फूला स्पंजी बना है, आप देख ही सकते हैं। तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए सेकंड जो नाश्ता है हमारा ना, सेम प्रोसेस से हम इसे डिमोल्ड करेंगे, लेकिन जो तीसरे नाश्ते को जब हम डिमोल्ड करेंगे तो बहुत ही इजी तरीका हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले हल्के हाथों से एजेस को छुड़ा देंगे, फिर उल्टा करके कटोरी को इस तरह टैप टैप करेंगे। बहुत ही ईजी आसान तरीके से आप नाश्ते को डिमोल्ड कर पाएंगे। तो जो भी तरीका आपको पसंद हो उस तरीके से आप नाश्ते को डिमोल्ड कर सकते हैं। अब आप चाहें तो नाश्ते को इस तरह खा सकते हैं। अगर आपको नाश्ता ऑयली नहीं पसंद है तो किसी भी मनपसंद चटनी के साथ आप इस तरह इंजॉय कर सकते हैं। अगर और भी टेस्टी बनाना चाहते हैं तो फिर चलते हैं गैस की ओर। तो गैस में मैंने रखा है पैन, आप चाहें तो सिंपल तवा या डोसा पैन ले सकते हैं, कोई सा भी पैन ले सकते हैं आप नाश्ते को सेकने के लिए। इसमें मैंने ऐड किया है एक चम्मच तेल। गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे, नाश्ते को ऐड करेंगे। तो चलिए हल्के हाथों से प्रेस करते हुए नाश्ते को बढ़िया सा गोल्डन कलर आने तक इनको सेक लेंगे। एक साइड सेकने में इनको एक से डेढ़ मिनट लग जाते हैं, या तो जब तक आप इनको सेक लीजिए जब तक कि इस कलर के ना हो जाए, बढ़िया से गोल्डन कलर के। ये देखिए, तो सेम प्रोसेस से दूसरे साइड भी हम इसी तरह नाश्ते को सेक लेंगे। फ्रेंड्स, इस तरह जब आप नाश्ते को सेक के खाएंगे ना, ऊपर की लेयर क्रिस्पी क्रिस्पी खाने में क्रंची क्रंची लगेगी, तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं। एक और ज़रूरी बात, नाश्ते को अगर आप चटपटा बनाना चाहते हैं तो इनमें और भी मसाले ऐड करके आप नाश्ते को बना सकते हैं।
इस नाश्ते की खास बात क्या है कि आप इनको ब्रेकफास्ट में शाम की चाय के साथ बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं, हल्की फुल्की भूख में डिनर में भी इंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नाश्ते का फाइनल लुक। इनको मैंने सर्व किया है टमाटो चटनी और ग्रीन चटनी के साथ। आप कोई भी मनपसंद चटनी के साथ इन्हें इंजॉय कर सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि नाश्ता हमारा कितना सॉफ्ट, कितना फुला फुला स्पंजी बना है। एक एक जाली दिख रहे हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इनको आप बनाइए और इंजॉय कीजिए। recipe ज़रा भी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट recipe में, तब तक के लिए बाय बाय।